क्या अब जाएगा SC, ST, CAST वालों का भी हाई cut-off 600 प्लस तो चलिए, पहले हम बात करता है कैसे कैसे cut-off हाई होते हैं पहले हैं बात करते हैं कि SC, ST वालों का रिजरिवेशन केता है निट में मिलता है तो SC वाले जो होते हैं मिलता है उनको रिजर्वेशन मिलता है 15% जानि कि अगर 100 सीटे हैं सिर्फ आपको समें 15 सीटे ही मिलेंगे अगर एस्ट वालु की बात करें तो एस्ट वालु को मिलता है 7.5 प्रेजंट है सीट हैं तो आपको सिर्फ 7.05 सीटे मिलेंगी तो कैसे करता है कैसे हम बात करते हैं हुआ हाँ है है कर से यह लोगा जो ाव कुट जर बिस के बात करें तो 2020 में जो cut off गया है 433 नमबर गया है और वही अगर हम 2021 की बात करें 2021 में कितना cut off गया है SCHT वालों का तो 2021 में गया है 445 नमबर और वही अगर हम बात करें 2022 की 2022 में जो cut off गया है वो काफी है गया है 499 यानि कि लगबग 500 नमबर के करीब आपका कटाफ गया है यानि कि देख दीजे आपका कटाफ कैसे कैसे हाई हुआ है 2021 में जो आपका कटाफ था वो था 415 20 में 453 21 में 454 22 में 498 क्या जनरल की तरह आपका भी कटाफ 600 प्लस जाने वाला है नीट 2023 में इतना हाई नहीं चाहेगा जनरल वालो की तरह पर जो आपको अगर गवर्मेंट M.B.B.S. स्कॉलेश चाहिए तो अगर आपका कटाफ 500 जा रहा है ठीक है देखे इस्टेट वाज़ोता है यूपी में गया था 498 क्या पता किसी स्टेट में ज़्यादा जाए 45.500 जाए किसी स्टेट में कम भी जाता है अगर आल इंडा कोटा की बात के तो तमिल नाडू में जाएगा तो वहाँ पर कम जाता है अगर आल इंडा कोटा में बात के तमिल नाडू में जैसे P.M.C. है P.M.C. में जो आपका कटाफ गया था गया था 500 गया था से वालों का जन्म वालों का 632 गया था मैंने एक वीडियो बनाई हो आगर देख लीजी ठीक है तो जो दो हजार टेस में जो आपका कॉट आप जाने वाला है लगबग आप मान के चले कि हम साड़े 500 नंबर कि साड़े 500 हमाई लिए सेव हैं साड़े 500 नंब आएंगे तो कोई बहुत ही अच्छी है अगर शाड़े 500 नंबर आप मान के चलेंगे तो लगबग आपके जो नंबर आने वाले हैं वह अगर 500 आगे तो आपको एक गवर्मेंट अगर वीडियो आपको अच्छी लगए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद